नमस्कार प्रणाव अभिनंदन स्वागत दोस्तों मैं आपकी अपनी सकी हाजिर हूं लेकर आपका पसंदीदा कारिकरम दस तक दिल की बात कलम से हैं अपने सभी देशकों का दिल से अभिनंदन करती हूं खैर मक personally करती हों और हां धन्यवाद भी करती हूं कि आपका प्यार आपकी दुआ हैं हमारी कारिकरम को निरंदन मिल रही हैं और हम भी तो आते हैं हर बारिस वाइदे के साथ की आपकी मुलाकत करवाएंगे एक खास शक्सित के साथ जो साहित्ते के सफर पर हैं और कई मनजिले तै कर चुके हैं और आकाश के अदब में अपनी खास उडान पर हैं और राष्टे अस्तर का जाना माना नाम है पहचान है टीवी पर दूरदर्शन पर अपने प्रस्तूती देते हैं कहानिया मंचित भी हुई हैं कहानिया खुद भी उन्होंने मतलब टीवी दूरदर्शन पर पढ़ी हैं आकाशवानी पर पढ़ी हैं और पत्र पत्री काओं में अखवारों में उनकी रचना ये अकसर हमें जो मतलब मैं ये कहूंगी कि साहित्य जगत का जानमाना कोई भी संस्था हो कोई भी साहथिक गदिवेधियों कारिक्रम हो हर जगय उनकी शिर्कत رहती है मौजूद्गी रहती है अक्सर वो हमारी कारिकरम के मुख्य बुमी कामे होते हैं और बहुत सी संस्थाओं के सदस्थे हैं कहीं संस्था पक सदस्थे हैं और मैं ये भी कहना चाहूंगी कि बैंक से रिटायर हैं चीफ मैनेजर की पोस्ट से रिटायर हैं और उनके खास बात यह है कि समाज में इतना एनोखा काम कर रहे है कि अपने आप में मिसाल है अब एनोखा काम क्या कर रहे है वो तो हम आपको बातों बातों में उन्ही के मुखारबिंदे से कहलो आएंगे किस तरह से वो special child बच्चों की सेवा कर रहे हैं, किस तरह से अपनी सेवाई दे रहे हैं, क्या मुश्किले उनको आती हैं अक्सर मंदिरों में, मस्जिदों में, गुर्दवारों में लोग दानपून करते हैं, माथा ठेकते हैं, अरदास मांगते हैं, लेकिन वो एक ऐसी अरदास है जो special child के लिए करते हैं उनकी केर करके और समाजिक सेवा से बढ़कर कोई अरदास नी, क्योंकि हम अरदास मांगते हैं मंदिरों में अपने लिए, लेकिन जब हम special child जो बच्चे होते हैं, उनकी केर करके हम उनहीं के लिए दुआ मांगते हैं, ऐसी शक्सियत हमारे साथ है, जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ, नरे आप से रूबरू होने का एक अफसर परदान किया है, मैं स्वेम को करेतार्थ समझता हूँ, जी हम भी धन्य हैं, और आप जैसे शक्सियत हमारे साथ है, बहुत कुछ आज आप से समझने को मिलेगा, जानने को मिलेगा, जो हमारी जिंदगी में में काफी कारगर सेद होगा इस उमीद के साथ अपनी बातों का सिल्चला शुरू करते हैं, और जैसे कि आप राइटर हैं, कहानिकार हैं, आप सभी विधाओं में लिखते हैं, आप उपन्यास, आप कहानी लिखते हैं, आप गीत लिखते हैं, रचनाय, समिक्षाय, आलेख, निवंद, अक्सर आपके पत्र-पत्र काओं में हमें पढ़ने को मिलते हैं, आपकी बहुत सी कहानिया प्रकाशित हैं, समानित हैं, अवार्डिड हैं, तो आपके बारे में आज बहुत कुछ जानेंगे, ना सिरफ साहित हैं, आपकी निजी जिन्दगी को भी, आज हम पुरा खंगा लेगें, आप लिखते हैं, निबंदय कालेक, सब आपकी चर्चित रहते हैं, لेकिन कहानी आपके बहुत पुरस्कृत होती हैं, और थोड़त कहानियों पर théढ़ा बात करते हैं, कि आपने कहानी के प्रतिया अपना जो रुज़ान है, कब मेहसूस किया, कि आपने जाना कि मैं एक कहानि बनू किसकी कहानियों से मुतासिर हुए आप इस बारे में शुरुआत जैसे हर जो मैं दस बारा साल से ही कुछ लिखने के प्रती मैं लेख को ऐसा मानता था कि वो इस दुनिया का प्राणी नहीं है अच्छा तो बच बच्पन था अच्छा अब कितने साल के थे यह मैं तब अच्छा तो मुझे लेखकों के बारे में मतलब मैं सोचता था को इस जगत के लोग नहीं मतलब 14-15 साल की अपास लगभग यह 64-65 की बार था 13-14 साल की उमर थी तो तो मुझे लेखकों से प्रेरित में बहुत होता था महादेवी वर्मा की कहानी पड़ी तो मतलब कुछ ऐ अध्यापक थे तो उन्हें कहा कि आप लिखिये आप पांच चीजें लिखिये कि पहले नंबर पर आप किस पो रखते हैं कि क्या बढ़ना चाहते हैं जीवन में तो उन्हें एक मतलब हमें ओडान सी दी जैसे क्या बढ़ना चाहते हैं तो किसी ने डॉक्टर लिखा किसी मुएं निणीर बहुत कुछ लखा तो मैंने सब्से पढ़े लेखक अचा सो उसके बाद मैंने बाकी करम में जो उस वक्त अच्छा लगा होगा मैंने कहा रिस्यानिक जीवन में बहुत अच्छा लगता था तो गणने में क Hey Beno तो कहीं भी वेफसाए की नहीं था तो उसके बहुता है को अगर बनना वी हो तो इंजीनिर बढूताकि कि कूछ निर्मान हो, किसी निर्मान में लगा रहो अब हुप छोटा था छोटा था टो आपकी जीवन के प्रती उदेश्या बंलते रहते होंगे नेचरल होता है उम्र होती है कि जब सीजे भाव जो आते और जाते हैं कुछ तिरनी रहता था जब हम अपना भविश्य में क्या बनेंगे अपना वो कहते हैं कि एम जो यूर लाइफ तो हम कहते थे मैं देश की प्रधार मंत्री बनूंगे जिन्दगी को जब संज्ञा पता चला प्रधार मंत्री बनने के लिए किस दौर से किन किन रस्तों से और कब सी पार्टियों से जुड़के क्या क्या अच्छे बूरे सबी रस्तों से निकल कर और किन किन चीजों को पार करके यहां तक पहुंचते तब समझ में आये तोबा त अच्छा है कि जो चात्र जीवन है और उसमें सपने बहुत होते हैं और उनको जथार्थ पे लाने में पसीने बाद में निकलते हैं तो सच तो यह है लेकिन मुझे याद है कि मैं 15-16 साल के रहा होंगा कि जब मैंने पहला नाटक लिखा जी 15-16 साल के अधाया तो वो को एक संत आया थे तो उन्हें कोई कहानी सुनाई किसी बच्चे की अच्छा तो मैंने उस बच्चे पे पूरा नाटक जो है और हमने अपने महले में वो खेला भी अच्छा और उसमें 2-500 लोग हमारे महले के इकठे भी हुए चंदा भी किया रुपए दो रुपए ठंदी चवन रिखना क्या यह नहीं पता था मतलब कि लिखना क्या है मदलब एक जनून था इसे अधिया लिखा तो लोगों हमने बहुत इस रहा बहुत अधिया क्या था मतलब उसमें नहीं अधा जो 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 चाचियां का चाचियां भूआ जो बी थी तो वो उसके जो अड़िया बच्चाना इनाज भूछे सबस्कति एक टाइम पर खाता है अड़िया है तो फिर वो जीवन में चोड़ चाड़ के सन्यासी बन जाता है तो सन्यासी ने सनाई तो उन्हें बता जाता है कि जीवन से त्रिषकार जो है वह आदमी को बहुत आगे ले जाता है तो उस कहानी को पूरा जो यह कहना चाहिए सार यह था कि आपको त्रिषकार जो है अगर आपके अंदर कुछ है जजबा तो आपको आगे ले जाएगा या अपनी कहानियां जो हमारी पुरानिक दंद कथाय है आदर्शवादी रही है तो जीवन का आदर्श संदेश नहीं थो होता है उन कहानियों में और मैं तो यह भी पूछना चाहती हूं कि जब आपकी जो कहानी थी आपका कहानी संग्रह है बहुत सारी पुस्तकें हैं आपकी लेकिन हम बात करेंगे कहानी पर तो कहानी जो आपकी है ये तुरूप चर्चा कहानी संग्रह बहुत ही डूआ है तो ये तुरूप चर्चा क्या है आपने क्या सोच के नाम रखा तुरूप चाल जो है जिसे हम कहते हैं कि एक सर्प्राइज एलिमेंट है जो आपको सोचते कि आप कुछ ऐसा सर्प्राइज, आपको मिलता है तुरूप चाल का मतलब कि जो ऐसी छूपी हुई, मतलब आप चलते हैं . गेम में जैसे खेलते हैं पत्त तुरूप का पत्त हुंगता जो आपने सोचा नहीं होता और उसे किसी को पता आप सारी बार पलट जेते हैं और इस कहानी संग्रह की भी वदर जो है बड़ा रोच किस्सा है रोच किस्सा इस दिश्टी से है कि कि जब यह कहानियां वेरा पत्रकाव में छपने लगी सब जगह चर्चा होने लगी यहां तक कि अखल भार्तिस्तार पर कभी बिहार से कुई पार्थे की चिट्टी आती कभी बंगौल से मलें ऐसे लगने लगा कि यह किताब काफी चर्चा में रही इस पर हम इस चाल पे आप ये भी जानते हैं कि हर बार हर मुलाकात में दस्तक में आपकी मुलाकात होती है एक खास प्रेरणा से जी हां जो हमारे लिक प्रेरणा होते हैं कभी कैंसर से खुदी स्वयम को मुक्ती देते हैं समात सेवा करते हैं अलग-अलग किरदार हमारे कारिक्राव में आते हैं जो हम सब के लिए प्रिरना बनते हैं और आज इस कड़ी में नरेंदर निर्मोही जी हमारे साथ है और कर रहे हैं उनसे बात नरेंदर जी आप एक बात और बताईए कि जैसे आपकी आपकी एक खासियत है कहानी पर हम बात कर रहे थे तो मैं उस खासियत पे भी बात करूँगी क्योंकि वो बात अगर हम समाज तक नहीं पहुचाएंगे तो आपका यहां तक आना विफल हो जाएगा क्योंकि एक खास शक्सियत हैं आप समाज के लिए आप जो special childs हैं उस center में भी आप पुरह संभाल रहे हैं केर करते हैं और उन बच्चों को भोजन देते हैं एडिकेशन मेडिकल हैल्थ वगरा सारा प्रोवाइड करवाते हैं तो इसके बारे में तुझे दरिश्टी डालिए यह ख्याल आपको कब आया क्या वजह थी आपने special child care center में आपने काम किया संस्था को बनाया और अपनी आत किस तरह के बच्चे आते हैं तो के से संभालते आतक है और मले यह जब तक कि यह जीनुला जी की पंक्तियां हैं व्यता ही जीवन की कधार कही रही क्या कहूं Hier 이야기 तो जो नहीं कहीं तो मेरे घर में ही एक मेरे बच्चा आया जो मानसिक रूप से अक्षम था और यह हमें बहुत तीन-चार महीने तक तो उमीद में रहे साल तक भी उमीद में रहे कि शायद इसको उपचार से ठीक हो जाएगा हम आल इंडिया एम्स में भी गए और वहां के डाक्तों के मेडिकल बोर्ड ने इसमें कहा कि निर्मोही जी हम इस बारे में इस में हम कोई सायूग नहीं कर सकते यह एक सेवा है जो आपको और आपकी धर्म पत्नी को ताव उमर करनी पड़ेगी और अगला कोई इशू करें अगला आपका बच्चा करना चाहें तो हम आपका सायूग कर सकते ताब आप हमरे बास नहीं है तो आपको यह सेवा मान के आपको करना है और स्पेशल चैल्ड था तो बच्चे में क्या प्रॉब्लम थी तो वो उनको जो उनका डॉक्टर को कहना था कि इनका गर्भधारन के वक्त जो है इनका मस्तिक्ष पूरंता विक्षत नहीं हो पाया समय से पहले जूड़ इसका पूरे विश्व में कोई अलाज नहीं है तो यह लाज है तो आपको सेवा ही करनी है तो आप मंदर गुर्दवारे मस्चिद मत जाईए आपके घर में एक भवान आये है और इनको नर्द सेवा नरायन सेवा मान के इस बच्चे की सेवा अप इस बच्चे की सेवा आप भी कचोडती है कभी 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 मैं सोचता हूँ समेरे कहानी भी लिख थी है तो उसमें तो सदाजी था अनकी बेटी थी है तो अब अर मन मे बहुत नहीं है तो में बहुत भाजशालि हो अच्छा तो मुझे मजमें बहुत पीड़ा हूए कि मेरा बेटा ऐसा है और हम साथ दिन से धक्के खा रहे हैं, घूम रहे हैं, तो इतना पहाड सा दुख है, और ये सदा जी कह रहे हैं, मैं लग्की हूं, किया आप भागेशाली हूं, तो मुझे एक बार तो मैं हिल गया अंदर से, पर मैंने फिर भी कहा, मैंने कूछ तो मुझे क्यों कह रहे हैं, किया तो मैंने कुता जी बिताजी, नए भागेशाली कैसे हूँ ए, कहता, निर मोही जी, आपका बेटा है, मेरी बेटी है, मेरी बेटी भी आपकी स्थिति में है, जब ये तेरा, चौरा, पंदा साल पी होगी, तो अब उसकी कलपना करके ही मेरे दिमाग, मतलब मारा दिमाग ब तो एक बच्ची का उसका विकास नहीं है अलप विक्षचत है उसके साथ शोशन की कूई सीमा ही नहीं होगी आपके रिष्टेदार कोई बाहरबांदर बाहर भीटतर अंदर कैता मैं तो मतलब मेरे पस कोई उप्चार ही नहीं है कैता मैं तो इससे बहुत परिशान हूं कम से मेरे मन में उनके प्रतिर बड़ी श्रद्धा जागी तब मैंने कहा है साराजी मुझे एक बार तो दुख गुस्सा आया था आपके सच बताऊ तो एक बट मुझे लगा थे मेरी पीड़ा को कहते है मेरी पीड़ा आपसे भी तो यह संसार है तो जब ऐसी पीड़ाएं देखते थे तो मुझे शाले साब मेरी धर्म पत्नी थी अंजली तो इस दुनिया में नहीं है अब अच्छा उस दिनिया से विदा ले चुकी है यह बात यह बात दो साल पहले की है, दो साल पहले है 202 जनवरी 30 जनवरी 2021 को तो तो मुझे से अलग हुई और उस मा ने उस बच्चे का 5 divided च्चों के साथ, 3 बच्चे एक साथ पाले उन्होंने इस पान्जाट ने लास्ट मैं में ट्विंज हुए अच्छा अच्छा बपाद में वो बेटा आंकित, तीनों बच्चों को और मेरा में काम करता था, मुझे आना जान फिर आपके पांच बच्चे थे पांच बच्चे थे और एक स्पेशल चायल हो गया एक बड़ी बेटी थी वो बड़ी हो गए थी उच्छ पांच पी चौथी पांच में पढ़ने लगी थी और चोटी वाली बेटी दूसरी में थी शैद और ये नाइंटी वन में बच्चे हुए जुडमा और उस वक्त मुहारे जो सालेश भी शुरेश जी जो हमी संस्ता के हमारे परधान भी है वो हमारे घर पे आये तो उन्होंने हमें देखा दो तीन चार दिन तून्होंने एक बात कहीं विचार कैसे जन्म लेता है और कैसे लेखन की महतुबी पता लगता है कि लेखन का क्या महतुबी रहा गया है कि हम जो चाहते हैं बदलनी पा रहे हैं जो समाज को हम जैसा समाज हम चाहते हैं वो हम करनी पा रहे हैं और इतने लोग लगे हुए हैं फिर भी समाज इस अज़ता है कि कही और ही दिशह में जा रहा है, तब उन्होंने मुझे विचार कैसे आगे बढ़ाता है, तो उन्होंने मुझे कहा कि जीजाजी आप जो है, बेंक में हैं, और मेरी दीदी बहुत समर्पित है, ऐसी देवी तो मिलेगी नहीं कहीं, कि जो इस बच्चे का इ उन न भी तीन बच्चों के साथ बिठा के Ш Creatli बच्चों के बिठा के घलाना पर्ता कि इनकी सेव और मदर अबiquनेर में LAUGHTER उन्हें यह कर रहा Sihaahi旅ज झेभी मेंDR बच्चों के संपन केमानी और किस न भी बच्चे मिली तर इनकी कि देख रहा हूं वो मुझदूरी दिहारी करते हैं, और वो आते हैं, वो देख नहीं पाते हैं, इन बच्चों का क्या होगा, कितने बच्ची होंगा ऐसे, तो ये विचार था, तो मैंने एक ही बात कही, मैंने कि अभी तु मुझे मेरे पास अपने बच्चों का दायतु है, और जब मैं इन द चार चलता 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 दो हजार चे में उन्होंने एक संस्ता बनाई, Human Rights Protection Cell and Well Fair Association, तो उसका पहले दिये यही था, कि अगर हम कोई पहला काम करेंगे, तो हम विशेश बच्चों के लिए करेंगे, तो दो हजार दस में केवल एक लाख बीस हजार रुपए थे, उससे ह मैं इन बच्चों के लिए स्पूल बनाने के सोची, और उस स्कूल बनाने के लिए शुरूआत की, तो उसके बाद इतने दान्वीर लोग आये, इतने लोगों नहें साथ दिया, कि वह आज तक द्रॉन जारी है और कभी कोई कमी नहीं आई, और उन बच्चों के लिए दो और इसमें हमने आश्रे बनाया पहले 17 बच्चे आप उस संस्थान का नाम आश्रे है उसके बच्चे लिए आश्रे स्कूल है और नरेंदर जी इस पर विस्तार से भी करेंगे बात और अभी आपकी कविताएं भी सुरनी बाकी हैं लेकिन आज आपकी मुलाकाद हो रही है नरेंदर मिरमोहीजी से जो कि हमारे समाज में एक समाजिक कार्य करता है special child बच्चों के लिए उनकी care care करते हैं, उनको संभालते हैं, उनकी रक्षा करते हैं, सुरक्षा करते हैं, खान, पान, शिक्षा, पढ़ाई, उनकी health, हर चीज़ का ख्याल रखते हैं, आज उन से मुलाकात हो रही है, करते हैं बातों का सिलसला और आगे, नरेंदर जी जैसे क वह उनको से दोन वह वह उसी सकूल थे, उनकी जो मालिक थे एपनी गाड़े थे, कि जब तक आपकी गाड़े नहीं होती है, यह सहयोग हमारे ही नहीं और लोगों का भी है, समाज में वो कहते हैं, कि एक बंदा मशाल उठाता है, तो काफिला उसके साचाल की उसके बतारहा जी बस ठा निए अधिस एगने दवा इन बॉल हाल कि मेच चेनल को छोड़ा एगी पहले अफनी स्कूल कर एक चोड़के लाटे फिर वहारे बच्चा को छोड़के आटे मिहने तक अ裡面 है की कर मुझे यही फिर हमने एक पर बैंक रिइन लिया उससे सबसे पहले Ek founder जो है उसमें बच्चों को लाने लगे और आज जो है आज की स्थिति यह है कि हमारे पास 83 बच्चे हैं और 26 गौण से आते हैं और तीन वहां जो हैं हमारे उनको लेने जाते हैं छोड़ने जाते हैं और अभी हमने इन बच्चों के रोज़गार के लिए भी एक अराधना करक से बनाया है सेल्फ है ग्रूप है कि जिसमें बच्चे जो है जब दिव्यांग जान जो है कोई भी पच्चे नहीं 18 साल से उपर जो भी दिव्यांग है और वहां आखे अपने धूई रूवी बत्ति धूप चुनरी या कुछ मोंबत्ति जोग भी करना चाहें तो उनका जो कोस्त है वो निकालने के बाद जो प्रॉफित अब बांड दिया जाता है ताकि वो अपने स्वारोजगार उनको को यह मैसूस नहीं हो कि वो आत्म निर्बन नहीं है तो नरेंदर जी यह तो रही बात आपकी सेवा किया आप समाजीं सेवा कर रहे हैं और यह किनन प्रभू यह को भी सुखद बनाकर दूसरे बच्चों की केर टेर करके सब को इस तरह से अपना अस्तीत वह सब कुछ उनको सौंप करने के बाद सौंपने के बाद यह मुकाम हासिल होता है कि आप उस कैटेगरी में आता हैं कि मदर टेरस से कम नहीं है मदर टेरस जी जो हैं उनकी पर चाइल है वह वी सबस्त हो और चलो यह तो एक हमारा अलग पहलू रहा डिसक्शन का लेकिन हाँ मैं बद करना नहीं है मदर टेरसा मदर टेरसा ही है पर एक मैं तो मानता हूं कि एक चोटा सा मैं अनू हूं हलाकि आप भी जानते हैं कि अनू बनता है उसका परवाव बह मारे कोशिश होती है कि कोई हमारी का उनके लिए हो सके तो हम जितना कर सकते हैं और लोगों का बहुत मैं हम तो एक रुपए के सिक्के कुई है एक रुपए के कि लिए और आपको उपन्यास के लिए आपकी जोली में है अलंकरित हैं और कहानी के लिए आप इतने चर्चित हैं कि अगर कोई कहानीकार बनना चाहता है अगर्ण जाता है कि अगरेंद्रजी की कहानिया पढ़िए मैं मैं खुद शुरुवाती दौर में थी और मेरे को भी आपकी किताबे हाथ लगी थी मैंने भी आपकी कहानिया पढ़ी है और एक समय वह भी आया कि जो मेरे उपन्यास आए तो आपने उनकी भी समिक्षा करिया मेरे पाठखवर समिक्षक भी रहे यह मेरा सभाग्या रहा कि मुझे आपने यह मौका दिया और आपने भी उपनियास थोड़ा उससे आगे ही जाएगा और आगे आगे भी बढ़ेंगे भी तो उसमें भी आपने बड़े समवेदन शील पक्षक उठाया था वह कहानी कौन से जिस पर चर्चा होई थी बहुत खास एक कहानी थी आपकी बुखारी कहानी थी तो इसके भी एक रोचकिस्सा यह था कि यह सैनिक जीवन की दुश्वारियों पर एक कहानी है तो उसमें कैसे रेजिमेंटेशन होता है कि कैसे आदेश जो है वो चलते हैं उनका कितना परभा गलत भी होता कभी गभी तो उसी पर निरबड थी और मैंने कई पत्रकाओं को प्रतिष्टित पत्रकाओं को भेजी तो लॉट आती थी तो जब लॉट आती थी तो मेरे घरवाले कहते थी आपकी कहनी भी लॉटती है अच्छा मैं वो काल लेख कौन हुआ इसकी कहानी ना अब लॉटे गी तो उसको और कोशिश करें भाई कोई बात नी तो हमारे रुबेश बत्रही जो आज दुनिया में नहीं बहुत बड़े अच्छे कहानी कार ने पूरे मद्ध परतिष्टित कहानी कार है और वो सारिका के उप संपादक भी रहे तो उन्हें मुझे कहा कि आ अलग से पेराग्राफ लेका इस कहानी को लेकर ही तो उसके बाद भी ग्रामय जीवन की कहानिया जो भी संकल निकले और मेश दर्पन ने एक निकला हिंदी कहानी कोश जिसमें सन 1947 से लेकर उनी सो पचासी तक के परतिष्टे लेकर कहानी चापी गई थी तो उसमेरी कहानी उन्हें विशेश रूप से मुझे आग्रा किया यह कहानी तो मुझे लेनी ही है और इसमें डॉक्टर तसेम से वह भी आर्मी में थे तो उन्हें इसका पंजाबी में नुवाद किया और वह बड़ोदा में मुझसे उन्हें मिलने बलाया मैं उन्हें से मिला भी वह इतने इस कहानी से और भी बहुत लोगों ने इस कहानी को इतनी सराना मिली और मैं तो निर्मोही साब यही कहूंगे कि आपकी जो बुखारी कहानी है हम अपने जस्ट टेवी के दर्शकों तक किसी दिन जरूर लेकर आएंगे उसका ये मेरा सवाग्य होगा कि बहुत पहले चपी है और काफी दूर इसके अंग्रेजिय अनुवाद भी हुआ है इसमें अंग्रेजिय अनुवाद भी कहानी आपको छोटा सा इस इस बात से तालुक रखता हुआ किस्सा सुनाती हूँ जी जी इक बार इंटर्व्यू किया था तो जे शक्सियत का तो वो कहते हैं कि मैं कभीता लिखती थी वापीस ढाती थी वापीस आजाती रख लेती थी मेरी खुप सारे एक लीफाफा भर गया मेरी रचनए वापुस आ जाती थी और मेरे पती मतलिम उनको बदाती थी कि यह परकाशित नहीं होई उन्होंने कावेल ने समझा उसके बाद वो लिखती वापिस आ जाती काफी सारी वापिस आ गई फिर उनकी पती ने कहा एक दिन इसी बैग से वापिस जाएंगी और तमारी दिमांड पर लोगों की दिमांड पर फिर से छपेंगी और उनके हजबन की जब डैथ हो गई उसके बाद क्या वो ने बड़ी गमगीन महौल मे कोई गजल लिखी और वो परकाशित हुई और उस मैगजिन के संपादक ने कहा कि अपनी पुस्त के अपनी जो कवीता हैं गजले हैं निरंतर भेजते रहें और उनको 500 रुपया भी एक रचना का मिलता था तो जितनी वापिस आई थी पूरा कट्टा भर गया था वो वन वापिस चपने के लिए भी गया तो ऐसी भी हमारे पास किसे हैं कि निराशा निराशा तो राइटर हो ही नहीं सकता निराशा ही नहीं सकता है अगर वो धारा के वरुद नहीं चाहता है तो लेखक है नहीं जी मदब कभी भी लेखक तभी बनता है कि जब उसको तरसकार मिल किस्सा इसलिए याद आ गया कि आपने कहात की रचनाय वापिस आ जाती थी और देखे ना जब वापिस गई तो कई भाशाओं में अनुवादित हो कर गई इसका कहानी संग्राय का भी रोच को बहुत रोच किस्सा है कि इसको जब यह कहानी चपी तो सब ने का भी आप कहानी पुस्तक में चपवाओ पुस्तक गुरु बनाओ आप कहानी संग्राय चपवाओ तो मैंने कोशिश की तो एक प्रकाशक ने मुझे प्रस्ताव भेजा कि हम इस पुस्तक को छापेंगे और पचास प्रतियां आपको देंगे और आपको मान दे कोई नहीं देंगे अच्छा तो मैंने चित्थी वापस लोटा दी कि मुझे शर्त मंजूर नहीं है कि अगर मुझे आप एक रुपया भी टोकन देते तो अगर रेकन एक रोल्टी देते तो मेरे एक लेखर का समान होता है तो मैं अभी सपूर्स मैं नहीं चपोना चाहता है बात आई गई होगी उसके जयते मीत्र ही जेवने में गॉत कुछ किया इस ग्ष्केणि नहीं अगरा नहीं है और आपने धर्म-पत्न ही कि और मित्रों जिवने मैं असे मधले रहे हैं है कि गिने बहुत आगे तक ले गई तो मेने दोस्ति ने मिथ तक लेगए तो में अगर क् 1 दिन आए अप कहानिय निकल जाए और आपकी किताब भी छप जाएगी और आपकी रॉयल्टी तो इतनी बढ़िया मिल जाएगी मैंने का अभी तो चुनाव थोड़ो हो गया को चैन नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ कैताब करो तो सही और वो देखे मेरे पास कोई फोटो स्टैट कॉपी थी कोई मैं कहता हुआ कि इतनी बे तर्टीब थी वो एक फाइल बनाई उसों नहीं बनाई बैठके दो-तिन गंटे और नेंदर नियंदर नियंदी ने फाइल बलाके खुद जाके पोस्ट ऑफिस पोस्ट कर रहा है तो यह तो बहुत सभागय की बात है कि आप कि इतने चमित्र है मैं से और आज आपके मुलाकाथ हो रही है ने निर्मोहिजी से बहुत जाना अपने उनके जीवन के बारे में उनकी किताबों के बारे में, कहानियों के बारे में, किस तरह से प्रकाशित हुई, किन दोस्तों ने छपवाई, किनों ने सुझाव दिये, आशरे खोलने के लिए जिनने सुझाव दिये, उसके बाद उनकी यात्रा, विकास, सफलताई, मंजिले, सब आप से रूबर हुई, अब जरा एक पक्ष और है निरंदर निर्मोही जी का, कवी का, कवीता पर भी करते हैं बात, तो हम चाहते हैं कि कितनी सारी किताबें हैं, पुस्तकें हैं, बहुत कुछ है सुनने को, लेकिन शुरुवात करते हैं कवीता से, जो आपके दिल के देहत करीब है. देखिये, कोई भी लेकिक जो है, अपनी शुरुवात कवीता से करता है, और जब मैंने शुरुवात कवीता से की, तो मेरी उमर बहुत छोटी थी, छोटी इस तरह से कह सकते हैं, कि कलपनाओं के घोड़े थे, तो यथार्थ से बहुत जूर थे, निर्मोही साहब, बाते हमने बहुत की है, कवीताओं से हम बंचित हो जाएंगे, तो मैं इसी के बारे में, कुछ अलग अलग शेट्स पर आप कुछ करता हैं सराओंगा, तो ये कवीता, एक नुकड नाटक करने की सोच रहे थे, तो एक नुकड नाटक को ध्यान में रखत तो ये मने एक सवता लिखी थी, तो वह है, अल्ला रखा, पीचक चहरी, नंगे पाउं, फटे हाल, परिशान खड़ा है, नहीं कोई उसका संगी साती है विपदा भारी, बीस बरस पहले लड़की अपनी की शादी पर एक नरेल उधार लिया था, मंगूशा से इस शर्त प बीस बरस पहले लड़की अपनी की शादी पर एक नरेल उधार लिया था, इस शर्त पर की दूंगा भी सेर दाने आती फसल पर, परकस्म खुदा की रखे रोजे पड़ी नमाजे, फिर भी किसमत पूट गई थी, धर्ती अम्मा रूट गई थी, हुए बीस के चालिस, चाल था, हुए बीस का हजार था, हुए बीस का हजार था, अब शाम ने पंचैक बलाई, अपनी नेक नीती की दीद हुए, कहा ल्ला रखाने साफ साफ, कहा ल्ला रखाने साफ साफ, हजूर पड़े उसके बदन में कीडे, उसके बच्चे भूग शमरे, जो वे जूट बोले, शाह से ना लिया था कभी नगद उधार, सिवा एक नरेल के और जिसके बदले में अठारा बरस से देता रहा है रंबे, दरातियां और पंजालियां और की होंगी बेगार की सौ दिहाडियां, और की होंगी बेगार की सौ दिहाडियां सबूत पंजायत ने जिरह की, सबूत पंजायत ने जिरह की, उठा मादो धोबी, हजूर समर्त को नहीं दोश कसाई, पन अल्ला रखा है, जो कहता है, सच कहता है, शाह तम तम आया, चोर चोर मौसेरे भाई, मादो मेरा पुराना कर जाई, है जूठी इसकी गवाही, पंजायत ने किया इंसाफ, पंजायत ने किया इंसाफ, अल्ला रखा तेरा आधा कर्जमाफ, अल्ला रखा ने अपने हाथ जाड़ दिये, कपड़े तो थे नहीं बदन पर जो वै जाड़ता, हजूर पांसो की तफीक होती, तो शाह से ए एक नरेल मांगता और यूँ बेज़त होता, इनकारी पर शाह बुखलाया, भागा भागा कचहरी आया, अल्ला रखा जहां ताहां में में आया, कोट कचहरी के चक्कर, तारीक पर तारीक, पेशी दर पेशी, अर्जी नवीस, पेशकार, हल्फ नामा और महिंताना, तिस पर गाउं से शेहर आना, तिस पर गाउं से शेहर आना, वकील और मुन्शी का खर्चा, बेबस हुआ, बिचारा अल्ला रखा, विकी जोंपड़ पट्ती, और हुआ कर्ज, हुई शाह की चांदी, देख अल्ला रखा का हश्र, और उन्हें जैसे तैसे किया सबर, आदे अतूर बगतान किये, आठ बरस बाद, आज फैसला हुआ, आठ बरस बाद, आज फैसला हुआ, अल्ला रखा, बेकसूर है, बीच के चेहरी, नंगे पाउं, फटे हाल और परिशान, खड़ा सोच रहा है, इस नयाय को लेकर, जाए तो कहां, सोए तो कहां। कि पर्ण true से नां एक पूरी कहाणी को कविता में समाहीत कर देना बहुत बढ़ा हुनर है। कितने कम समय में आप एक पूरी दास्ता एक पुरा उपन्यास समझ लेते हैं हैं तो गागर में सागर को भरने वाला जो है ये रचना रही आपकी और एक और रचना के आप से अपील करते हैं कोई छोटी सी रचना चोटी झी जी जी जो आपके दिल के बहद करीब हो या उन उनकषणों में रची गई हो जब आप बेटे के घम में थे या सेवभाव में थे या पत्नी की याद में कुछ जो तो मैंनुसका नावी एशास दिया है एशास तुम्हें भी है खबर मुझे भी है खबर मुझे भी है कुछ ढूंडते हैं हम दोनों एक दूसरे में खामोश ही खामोश ही जी एसास तुम्हें भी है खबर मुझे भी है कुछ ढूंटे हैं हम दोनों एक दूसरे में खामोश ही ना मैं कह पाऊं ना तुम कह पाऊं किस तरह गुजारी हैं रातें तना तना सी जाग जाग कर जिस तरह से गुजारी है रातें तना तना सी जाग जाग कर शब्द तो सिर्फ चार हैं हम प्यार करते हैं पर अदरों पर नहीं आते कहीं अटक जाते हैं ख्याल भटक जाते हैं यादे बनकर अतीत की ना बनाओ घर अपना यादे बनकर अतीत की ना बनाओ घर अपना या तो हो जाओ मेरी या फिर कह दो नहीं ये मुम्किन या तो हो जाओ मेरी या कह दो नहीं ये मुम्किन जान मेरी हम साथ हो या नहों प्यार है प्यार था प्यार रहेगा क्या बात बात याद आ गई है कि ब्यार को शब्द देने की जरुत नहीं होती शुक्ते कि शब्दों को अधरों पर धर कर मन का भेद ना कोलो मैं आख्षों से सुन सकता हूं तुम आख्षों से बोलो कई वार अशुप हो जाती है और देखें आज आपने बहुत खूंसरत कि दारे में भी बताया और इतनी व्यस्तता के बाग जूद्ध आपने वक्त निकाला हमारे उच्वाज्ड के अाश्र को लेकर जीवन आपने 6 गाला हमारे दश्कों ने आप से जाना आपने वक्त निकाला मैं हमारा जस्टीवी की और से मैं अपने सभी जस्टीवी टीम की तरफ से आपका धन्यवाद करती हूं आप स्टूडियो में आए मैं भी आप सभी का उर्मल जी खास तौर पर जस्टी भी आपका और दश्चों का अभार विक्त करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे सुना तो अगर कोई भी कहीं भी किसी भी समाज सिवा में समाज का कोई जोड सके तो उससे बड़ी बात कोई नहीं होगी जी बिलकुल और दश्कों मैं फिर लोट कराऊंगी लेकर एक और दस तक दिल की बात कलम से हर बार आपके मुलाकात होती है खास शखसियत से जो अपने आप मिसाल है समाज के लिए समाज कल्यान के लिए जिनका जन्म हुआ है मुसीबतों में रहकर सबकी मुसीबते दूर करने का जो हुनर है वो हमारे खास महमानों के पास है जन्से आपकी मुलाकात है और मैं फिर आऊंगी लोट कर किसे भी इन्फो के लिए आप हमें info at justbroadcasting.com पे संपर्क करें इमेल भेजें अपना सुझाव दे प्रतिकिरिया दे अपना प्यार दे और अब मुझे और नवेंदर निर्मोही जी को दीजिया अनुमती प्रणाम